नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Gurukul Steno Classes Jodhpur में। डिक्टेशन शुरू होगा पाँच सेकंड बाद। जल को जीवन हेतु अपरिहार्य माना गया है, इसलिए कहा जाता है कि जल ही जीवन है। विराम। जल पीने, फसल उगाने, साफ सफाई इत्यादि हेतु नितांत आवश्यक है। विराम। कहा जाए कि आने वाले समय में पानी के लिए विश्व युद्ध होंगे तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। जैसा कि जल एक दुर्लभ वस्तु बनती जा रही है, चूँकि जनसंख्या में बढ़ोतरी के फलस्वरूप उसकी जल संबंधी आवश्यकताओं में भी वृद्धि हो रही है। विराम। एक संसाधन के तौर पर भारत में जल की उपलब्धता असमान है। विराम। भारत एक विशाल तथा भिन्न भौगोलिक परिस्थितियों वाला देश है। विराम। यहाँ पर कुछ राज्य ऐसे हैं जहाँ जल की अधिकता के कारण जनजीवन अस्त व्यस्त हो जाता है तो कुछ राज्य ऐसे भी है जहाँ जल की न्यूनता जीवन को कठिन बना देती है। विराम। उदाहरणार्थ मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र में सूखे की स्थिति बनी रहती है या जब बारिश होती भी है तो बहुत कम। वहीं मेघालय धरती पर अत्यधिक वर्षा वाला क्षेत्र है। विराम। ऐसे क्षेत्रों में जहाँ भौम जल स्तर कम हो तथा वर्षा भी कम होती हो, नदियाँ ही पानी के लिए, सिंचाई के लिए तथा विद्युत उत्पादन के लिए जल मुहैया कराती है। विराम। जैसे जैसे भारत में जनसंख्या बढ़ती जा रही है वैसे वैसे जल की आवश्यकता भी बढ़ती जा रही है। नदियों के अधिकाधिक जल के उपयोग के लिए भी दबाव बढ़ा है। विराम। नदियाँ किसी एक राज्य में उत्पन्न होकर अन्य राज्यों से होकर बहती है, इसीलिए जल के साझा उपयोग के लिए राज्यों में एक अनिवार्यता की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। विराम। जिन जिन राज्यों से होकर नदियाँ बहती है उन राज्यों में जल को अधिकाधिक प्राप्त करने हेतु विवाद की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। विराम। भारत में बहुत सी नदियाँ ऐसी है जो कई राज्यों से होकर समुद्रों में जा गिरती है। विराम। इसी के चलते लगभग सभी राज्यों के बीच नदी के जल हेतु विवाद उत्पन्न हो गए हैं। विराम। जल विवादों में जो प्रमुख जल विवाद है वो निम्नलिखित है। गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और राजस्थान के बीच नर्मदा नदी को लेकर विवाद है। गुजरात, राजस्थान और मध्य प्रदेश में माही नदी जल के विवाद है। विराम पैरा। जल एक सीमित संसाधन है जिसकी मांग दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। विराम। जिन राज्यों में नदियाँ आरंभ होती है वो राज्य पहले ही नदी के जल का एक बड़ा हिस्सा कृषि और औद्योगिक कार्यों में प्रयुक्त कर लेते हैं और निचले राज्यों को कम जल से अपनी आवश्यकताओं को पूरा करना कठिन हो जाता है, जिससे विवाद का जन्म हो जाता है। विराम। राजनीतिकरण, अस्पष्ट नियम कानूनों के कारण जल विवाद अधिकाधिक उलझ जाते हैं और समाधान में शिथिलता आ जाती है। विराम। यह भी अस्पष्ट है कि नदी जल विवाद में केंद्र का नियम मान्य हो या राज्य का। विराम। इस कारण से भी विवादों की स्थिति ज्यों की त्यों बनी रहती है। विराम। विवादों या मतभेदों का समाधान किसी संघीय राज्य के केंद्र में होना चाहिए। विराम। यदि विवाद निवारण समिति के माध्यम से विवाद का समाधान न हो पाए तो उस पर निर्णय के लिए अंतर्राज्यीय नदी जल विवाद न्यायाधिकरण के गठन का प्रावधान है। इसकी कई शाखाएँ हो सकती है। विराम। विधेयक के तहत प्रस्तावित न्यायाधिकरण को दो वर्षों में किसी विवाद पर निर्णय देना होगा और इस समय को अधिकतम एक वर्ष के लिए और बढ़ाया जा सकेगा। विराम। विधेयक में न्यायाधिकरण के निर्णय को सरकारी गजट में प्रकाशित करने के प्रावधान को हटा दिया गया है। विराम। न्यायाधिकरण का निर्णय अंतिम और विवाद में शामिल सभी पक्षों के लिए बाध्यकारी होगा। विराम। इसे सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के समान ही लागू माना जाएगा। विराम। नदी जल विवाद के लिए एक अलग न्यायाधिकरण के गठन का प्रावधान है। विराम। यह विधेयक केंद्र सरकार को अधिकार देता है कि जल की कमी के कारण उत्पन्न होने वाली तनावपूर्ण स्थिति में वह जल वितरण से संबंधित नियम बना सकती है। विराम पैरा। नदियों के जल स्तर को बढ़ाने का हर संभव प्रयास करना अत्यावश्यक है, जिससे सभी राज्यों की आवश्यकताओं की निर्बाध पूर्ति की जा सके। विराम। नदी जल का आधे से अधिक पानी सिंचाई में उपयोग में लाया जाता है। अतः पारंपरिक तरीकों के स्थान पर ड्रिप सिंचाई, फाउंटेन सिंचाई तथा वाटर इंजेक्शन जैसी सिंचाई तकनीकों का प्रयोग होना चाहिए तथा सरकार द्वारा इन तकनीकों का प्रशिक्षण कृषकों को दिया जाना चाहिए। विराम। सिंचाई प्रणाली और मांग प्रबंधन में जल संसाधनों का कुशल और टिकाऊ उपयोग करना नदी जल विवाद के समाधान में सहायक सिद्ध हो सकता है। विराम। केंद्रीय जल आयोग और राष्ट्रीय जल नीति के विभिन्न प्रावधान और दृष्टिकोणों से आम जनता को अवगत कराकर तथा इनके विषय में जागरूकता फैलाकर विवादों का हल खोजा जा सकता है। विराम। कॉलेज विश्वविद्यालयों में इसके शोध को बढ़ावा देकर जल विवाद के निपटारे के नवीन तरीकों को खोजा जा सकता है। विराम पैरा। पर्यावरणीय परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए नदी जोड़ो परियोजना को आरंभ किया जाना चाहिए, जिससे नदियों में जल स्तर को संतुलित किया जा सके। विराम। एक विशिष्ट क्षेत्र की नदियों को आपस में जोड़ा जा सकता है। विराम। भारत जैसे विकासशील देशों में अंतर्राज्यीय जल विवाद का निपटारा होना तथा शीघ्रता से होना महत्वपूर्ण है, क्योंकि जल संसाधन हर प्रकार से विकास को प्रभावित करता है। विराम। कृषि के अतिरिक्त अन्य सभी प्रकार के उद्योग प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से जल संसाधन से जुड़े होते हैं, अर्थात आवश्यक है कि जल विवाद निपटाए जाएँ और नदियों को विकास हेतु तथा आवश्यकता पूर्ति हेतु भली प्रकार से उपयोग में लाया जा सके। विराम। नदी जल विवाद न सिर्फ़ ऐसी परिस्थितियों को जन्म दे रहे हैं जो कि भारत में प्रगति में बाधक है, बल्कि ऐसी परिस्थितियाँ भी उत्पन्न कर रहे हैं जिनके चलते अशांति तथा वैमनस्य बढ़ रहा है। विराम पैरा। अंतर्राज्यीय नदी जल विवाद को लेकर एक सुदृढ़ और मजबूत संस्थागत ढांचा अत्यधिक आवश्यक है। विराम। साथ ही नदी जल विवाद से जुड़े सभी हितधारकों की आवश्यकताओं का ख्याल रखते हुए उन्हें तरजीह दिए जाने की भी आवश्यकता है। विराम। इस उद्देश्य हेतु एक तरफा विकास ही नहीं, अपितु विशेष पारदर्शिता सुनिश्चित करते हुए समावेशी और सतत विकास को अपनाने की आवश्यकता है। विराम। सहकारी दृष्टिकोण के बिना भारत जैसे राष्ट्र में जहां प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग तथा बंटवारा होना हर प्रकार के सामंजस्य को लाता है, स्थितियों में सुधार होना एक कठिन समस्या है। पूर्ण विराम।